एक एन पी एन transistor है B C five four seven. आज हम इसकी हेल्प से logic gates बनाएंगे, जो कि AND GATE और OR GATE बनाएंगे, जो कि बेसिक गेट्स हैं। ये first terminal is a collector terminal, ये बीच का बेस टर्मिनल है और ये लास्ट वाला इमीटर टर्मिनल है। ये इसका सिंबल देखते हैं, इसका सिंबल कुछ इस तरीके से है। ये एन पी एन transistor है जो आपको बताया मैंने। इसमें ये बेस टर्मिनल है, कलेक्टर टर्मिनल, और जहाँ से करंट बाहर निकल रहा है वो इमीटर टर्मिनल है। और एन पी एन transistor में ये कलेक्टर टर्मिनल होता है, ये बेस टर्मिनल होता है, और क-, जो करंट का डायरेक्शन इस साइड है ये इमीटर टर्मिनल है। इमीटर टर्मिनल पे हम करंट का डायरेक्शन शो करते हैं, तो जो बाहर की तरफ जाते हुए दिख रहा है करंट का डायरेक्शन, उससे बता सकते हैं कि ये एन पी एन transistor है। N P N and P N P transistor, positive to negative current का डायरेक्शन रहेगा। आइए दोस्तों, सबसे पहले हम, आ, AND GATE देखते हैं, जो कि बहुत बेसिक गेट, आ, बेसिक है। तो AND GATE का सिंबल इस तरीके से होता है, एक ये ए इनपुट है, एक बी इनपुट है, आउटपुट हम यहाँ पर है बाय एंड का मतलब Y is equal to A into B. अगर हम ट्रुथ टेबल में देखें तो ए बी और ये आउटपुट वाई, तो जैसे जीरो जीरो दिया तो zero into zero zero, zero into one दिया तो zero, and one into zero दिया तो again zero, and one into one output one. यहाँ पे देख सकते हैं हमने दो transistor को कुछ ऐसा कनेक्ट किया हुआ है। ये एक AND GATE की कॉन्फ़िगरेशन है। हमने यहाँ पे फाइव वोल्ट की सप्लाई ऐड की, एक करंट कंट्रोल रजिस्टर डाला और यहाँ पे एलईडी लगाया। यहाँ पे transistor का एक इमीटर दूसरे ट्रांजिस-, transistor के कलेक्टर से, अ, जुड़ा हुआ है, और जो बेस है वहाँ पे हमने ए इनपुट दिया है, सेकंड बेस में बी इनपुट दिया है, तो दोनों transistor में, और यहाँ पे ग्राउंड कर दिया इसको। चलो हम देखते हैं कि ये वर्क कैसे करेगा, आखिर, अ, logic gates काम कैसे करते हैं, प्रैक्टिकली समझते हैं। जैसे मेरा फर्स्ट ए पे इनपुट मैं ज़ीरो देता हूँ और बी पे इनपुट ज़ीरो देता हूँ। इसी कंडीशन में अभी दोनों switch ओपन है, तो ए गेट ए पर AND GATE बी पर दोनों पे ज़ीरो वोल्ट जा रहा है, इससे कि, अ, आउटपुट हमारा बंद है, मीन्स ज़ीरो आ रहा है। वैसे ही अगर मैं यहाँ पे ज़ीरो देता हूँ और यहाँ पे वन देता हूँ, सपोज ये ए switch ए है और switch बी है, तो मैं switch बी को वन देता हूँ और switch ए को ज़ीरो, तो मैंने switch बी को वन दिया, अभी भी आउटपुट हमारा ऑफ है।
उसी तरीके से अभी मैं switch ए को वन दूंगा और बी को ज़ीरो अप्लाई करूंगा। तो देखते हैं ए को वन कर देते हैं। ए को मैंने वन किया तब भी आउटपुट हमारा ज़ीरो ही रहा। अभी इस कंडीशन में ए को भी वन करता हूँ और बी को भी वन करता हूँ, दोनों को फाइव switch को क्लोज करता हूँ। देखते हैं दोनों को switch क्लोज करने पर हमारा आउटपुट हाई हो गया, मीन्स आउटपुट वन हो गया और एलईडी ऑन हो गया। सिंपल है। अगर मैं यहाँ पर ज़ीरो देता हूँ और यहाँ पर ज़ीरो देता हूँ तो ऑब्वियसली दोनों गेट पर वोल्टेज ज़ीरो रहेगा, आ, कोई करंट ड्रॉ नहीं होगा, तो इस कंडीशन में दोनों transistor ऑफ रहेंगे। अगर मैं यहाँ पे वन देता हूँ और यहाँ पर ज़ीरो देता हूँ तो इस कंडीशन में ये वाला transistor कंडक्ट करेगा, बट ये transistor कंडक्ट नहीं करेगा, तो इसको कोई ग्राउंड पाथ नहीं मिलेगा। इस वजह से ये एलईडी ऑन नहीं होगा, switch ऑन नहीं होगा। अगर मैं यहाँ पर ज़ीरो देता हूँ, यहाँ पर वन देता हूँ, सेम कंडीशन रहेगी, ये transistor ऑफ रहेगा और ये transistor ऑन हो जाएगा, तब भी ये वर्क नहीं करेगा। अगर मैं यहाँ पर वन देता हूँ और यहाँ पर वन देता हूँ, मतलब दोनों transistor मेरे ऑन रहेंगे, तो इस कंडीशन में मेरा करंट फ्लो करेगा और एलईडी ग्लो करेगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये OR GATE है। OR GATE का सिंबल से ये हमारा सेकंड बेसिक गेट से जो हम समझेंगे। यहाँ पे इनपुट ए है एंड दूसरा इनपुट बी है, आउटपुट वाई है, ए प्लस बी। आइए हम ट्रुथ टेबल देखते हैं। ट्रुथ टेबल में क्या है, मैं ज़ीरो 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 होगा आपका ज़ीरो, ज़ीरो वन पे आउटपुट आपको हाई मिलेगा one, one zero output one, one plus one output one. ये बेसिक gates है। आइए हम इसको transistor की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं कि इसकी transistor की कॉन्फ़िगरेशन कैसी होगी और ये प्रैक्टिकली कैसे वर्क करता है। ये हमारा transistor के साथ कॉन्फ़िगरेशन है। ये 5 वोल्ट हमने बैटरी कनेक्ट की है, एक रजिस्टर लगाया है, एलईडी लगाया है आउटपुट देखने के लिए। एक transistor ये है, इनपुट बी है एंड दूसरा transistor ये है, इनपुट ए है। ठीक है, इन इन दोनों को इस तरीके से लगाया कि कलेक्टर कलेक्टर से कनेक्ट है एंड बेस जो एमीटर है एमीटर को कनेक्ट करके ग्राउंड कर दिया, रिटर्न पाथ कर दिया। आइए हम इसका प्रैक्टिकली सर्किट देखते हैं।
देखिए, मैंने यहाँ पर दो transistor का अरेंजमेंट किया है। एक transistor ये कनेक्ट है, दूसरा ये है, और एक आ, हमने एलईडी लगाए हुए आउटपुट देखने के लिए। उसका बेस यहाँ पर एक switch से कनेक्ट होके ये आ, हमारे सप्लाई कनेक्ट करते हैं। यहाँ पे एक switch से कनेक्ट होके प्लस फाइव वोल्ट सप्लाई हमने यहाँ पे कनेक्ट की है। यहाँ पे हम देख सकते हैं हमने कॉन्फ़िगरेशन जो की है कि यहाँ से collector to collector current connect किया हुआ है। यहाँ पे इमीटर को ग्राउंड किया हुआ है, कॉमन कर दिया गया है। यहाँ पे ट्रुथ टेबल में समझते हैं कि अगर मैं ज़ीरो ज़ीरो देता हूँ, अभी कंडीशन क्या है, दोनों switch ओपन है, मीन्स दोनों जगह ज़ीरो ज़ीरो है, तो हमारा आउटपुट ऑफ है। वैसे ही अगर मैं एक जगह ज़ीरो देता हूँ, मतलब switch ए पे मैं ज़ीरो देता हूँ और switch बी पर मैं वन देता हूँ, ये सपोज switch ए है एंड सपोज switch बी है, अगर मैं switch बी पर वन देता हूँ तो मेरा आउटपुट हाई होना चाहिए। देखते हैं। वैसे ही आप यहाँ पे मैं switch ए पर वन दूंगा और switch बी पर ज़ीरो दूंगा तो मेरा आउटपुट हाई होना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आउटपुट हाई है और मेरा यहाँ पे मैं switch ए को कंडक्ट करता हूँ, switch बी ओपन रखता हूँ और वैसे switch ए को भी हाई करता हूँ, switch बी को भी हाई करता हूँ तो आउटपुट मेरा हाई आना चाहिए। आप देख सकते हैं दोनों switch को मैंने हाई किया हुआ है, दोनों switch को क्लोज कर दिया और आउटपुट हाई हो गया है। तो आप यहाँ पे समझते हैं हम कि ये एक्चुअली में सर्किट वर्क कैसे कर रहा है। देखिए, अगर मैं ए पर ज़ीरो दिया और यहाँ पर भी ज़ीरो देता हूँ तो दोनों transistor ऑफ कंडीशन में रहेंगे, दोनों transistor कंडक्ट नहीं करेंगे, कोई करंट का फ्लो नहीं होगा। अगर मैं एक switch को ज़ीरो देता हूँ, सपोज इसको ज़ीरो दिया एंड बी को वन दिया है, तो इसमें ऐसा है कि बी को जैसे ही मैं हाई करता हूँ, कुछ ए के बेस को ओपन रखता हूँ और बी के बेस पर वन देता हूँ, मीन्स फाइव वोल्ट देता हूँ, तो ये वाला transistor हमारा कंडक्ट कर जाएगा और एलईडी ग्लो करेगा। वैसे ही मैं अगर ए पे वन देता हूँ और बी पर ज़ीरो देता हूँ तो इस केस में क्या होगा कि ये वाला ट्रांजिस्ट transistor हमारा कंडक्ट कर जाएगा और जिस पे मैंने ज़ीरो दिया ये मेरा transistor है वो ऑफ रहेगा। transistor ए बेस ए को भी हाई करता हूँ, बेस बी को भी हाई करता हूँ, तो इसी कंडीशन में दोनों transistor कंडक्ट कर जाएंगे और आउटपुट हाई हो जाएगा। ये सिंपल बेसिक कॉन्फ़िगरेशन है। transistor के थ्रू हमने यहाँ पर logic gates को समझा है। दोस्तों, यहाँ मैंने ये AND GATE का कॉन्फ़िगरेशन बनाया और ये OR GATE का कॉन्फ़िगरेशन बनाया, ये जो कि मैंने आपको समझा है बहुत ही प्रैक्टिकली वे में और सिंपल वे में कि अगर मेरा AND GATE में केस में दोनों इनपुट हाई रहेंगे तो आउटपुट हाई होगा, अदरवाइज आउटपुट लो रहेगा। तो मैं अगर एक switch को हाई करता हूँ, दूसरे को ऑफ रखता हूँ, या फिर इस switch को ऑन करता हूँ और इसको ऑफ रखता हूँ तो आउटपुट लो ही रहेगा। बट मैं अगर दोनों इनपुट को, दोनों switch को क्लोज करता हूँ तो मेरा आउटपुट हाई हो जाएगा। वैसे इसी केस में अगर मैं OR GATE को लूँ तो OR GATE में हमारा ऐसा है कि दोनों इनपुट लो होंगे तभी आउटपुट लो होगा, अदरवाइज अगर एक इनपुट हाई है और एक लो है तो आउटपुट हमेशा हाई मिलेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने यहाँ पर एक switch को ऑफ क्लोज किया, ऑन किया तो आउटपुट हाई आया। इस switch को ऑन करूंगा आउटपुट हाई आएगा, दोनों switch को ऑन करूंगा आउटपुट हाई आएगा। बट मैं दोनों switch को ओपन रखता हूं तो आउटपुट हमारा लो रहेगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें।